दोस्तों नमस्कार, आप सबका स्वागत है Dr Shanker VetVirtual Classes में। आज हम एक नए Antibiotic के बारे में डिस्कस करने वाले हैं जो रिसेंटली India में इंट्रोड्यूस हुआ है। इससे पहले ये यूएस में था। और इस Antibiotic को कहाँ पे आप यूज करेंगे, किस तरह से यूज करेंगे और कितने दिन के बाद यूज करेंगे, इस बात की चर्चा इस वीडियो के माध्यम से हम करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि एक नया Antibiotic आया है जिसका नाम Tilmicosin है। और ये Tilmicosin जो होता है ये टाइलोसिन से बनाया गया है और ये सेमी सिंथेटिक मैक्रोलाइड Antibiotic है। और ये अभी तक अपने कंट्री में नहीं था, लेकिन रिसेंटली इसे जेनेक्स या जिसे जाइडस जेनेक्स एनिमल हेल्थ कहते हैं, उसने टिलमोटिल के नाम से इंट्रोड्यूस किया है। और ये Antibiotic जो है कई जगहों पे काम करता है और लॉन्ग एक्टिंग है। दो बेनिफिट हैं कि ये तो कई बीमारियों में आप यूज कर सकते हैं, जो मैं बताने वाला हूँ कहाँ कहाँ पे आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसका लॉन्ग एक्टिंग यानी कि एक शॉट आपने लगाया तो सिंगल शॉट ही सफिशिएंट होता है बीमारी को ट्रीट करने के लिए। अगर ज़रूरत पड़ता है तो उसे तीन दिन के बाद फिर से रिपीट किया जाता है। तो मैं बता दूं कि Tilmicosin जो है इसका इस्तेमाल जो रिकमेंडेड है वो सबसे एक क्रिटिकल बीमारी जिसे पास्चुरेलोसिस कहते हैं या हेमरेजिक सेप्टिसीमिया कहते हैं, मैनहीमिया कहते हैं, जो बैक्टीरिया है यानी कि पास्चुरेला एचएस में ये काम करता है। और रेस्पिरेटरी टिश्यू में किसी भी तरह का इन्फेक्शन हो उस बैक्टीरिया को किल करने में और वहाँ रिकवरी करने में मदद कर सकता है। इसी तरह से ये mycoplasma के अगेंस्ट में भी बहुत अच्छा काम करता है। Tilmicosin एक ऐसा Antibiotic है जो mycoplasma से इंड्यूस रिस्पिरेटरी इशू हो जिसे CBPP कहते हैं, या गोट्स में भी या शीप में भी जो mycoplasma का इन्फेक्शन होता है या mycoplasma से मस्टाइटिस होती है, वहाँ पे भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। Tilmicosin का दूसरा इस्तेमाल जो है ये स्टेफ ऑरियस के अगेंस्ट में बढ़िया काम करता है। तो स्टेफ इंड्यूस जब मस्टाइटिस रहती है वहाँ पे भी इसका इस्तेमाल बड़े अच्छे से किया जा सकता है और कोई दवा अगर काम नहीं कर रही है तो इसको आप यूज कर सकते हैं। इसी तरह से ये पोडोडर्मेटाइटिस या आप कह लीजिए कि जो Foot rot होता है, जहाँ के खुरी सड़ जाती है, वहाँ से पस आते रहता है और रिकवरी नहीं होती है, वहाँ पे भी ये बहुत अच्छा काम करता है। तो एक तो ये mycoplasma के अगेंस्ट में काम करता है, staphylococcus के अगेंस्ट में काम करता है, साथ ही साथ जो ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया है मानहीमिया और पास्चुरेला जो रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट के लिए आजकल कोल्ड में बहुत कॉमन है, उसमें काम करता है। तो ये एक आपको अच्छा सा Antibiotic मिला है आपके बैग में जो कि आपको हेल्प करेगा आपके प्रैक्टिस को इम्प्रूव करने के लिए। इसका जो डोज है वो इम्पोर्टेंट है।
ओवरडोजिंग नहीं करनी है। अगर डोज की बात करें तो कैटल में 10 टू 20 mg पर केजी बॉडी वेट के हिसाब से लगाया जाता है और 10 mg के हिसाब से इनिशियली लेना चाहिए। 20 अगर आपको लगता है तभी लगाना है, नहीं तो 10 mg is sufficient हर तरह की बीमारियों को जो बैक्टीरियल मैं बता रहा था ट्रीट करने के लिए। 10 mg के डोज से अगर आप देखेंगे तो ये 30 परसेंट सोल्यूशन रहता है, यानी कि एक एम एल में 300 mg रहता है। इसका मतलब ये हुआ कि एक एम एल है वो 30 केजी वज़न के लिए सफिशिएंट होता है, यानी 300 किलो की 300 किलो की अगर आपकी गाय या भैंस है तो उसमें आप 10 एम एल इंजेक्ट कर सकते हैं। अगर साढ़े चार सौ किलो की मानते हैं तो वहाँ 15 एम एल इंजेक्ट आपको करना है। लेकिन इंजेक्शन लगाने का तरीका इम्पोर्टेंट है। आप कभी भी इसे इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन नहीं दे सकते हैं। इसे सिर्फ और सिर्फ सबक्यूटेनियस रूट से दिया जाता है। अगर आप इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन देंगे तो वहाँ पे सेलुलाइटिस होगा और एब्सेस बनने की संभावना बहुत ज़्यादा होती है। तो आप इसको सबकट रूट से ही देंगे, सिर्फ और सिर्फ सबक्यूटेनियस रूट से देना होगा। आपको एक जगह पे यानी कि एक साइड पे जहाँ इंजेक्ट कर रहे हैं मैक्सिमम 10 एम एल लगा सकते हैं, उससे ज़्यादा अमाउंट आप एक जगह पे इंजेक्ट नहीं कर सकते हैं। यानी कि आपको अगर 15 एम एल देना है तो बेहतर ये है कि साढ़े सात एम एल एक जगह पे और साढ़े सात एम एल दूसरे साइड पे लगाएं, जिसके चलते इसका जो इफ़ेक्ट है वो प्रॉपर आएगा और ये ज़्यादा देर तक काम करेगा और इसके चलते सेलुलाइटिस या एब्सेस भी नहीं बनेगा। कैटल और बफलो में तो आप ज़्यादा अमाउंट लगा सकते हैं क्योंकि उनका वज़न ज़्यादा है, लेकिन शीप एंड गोट में उन्हीं शीप एंड गोट को लगाया जाता है जिनकी वज़न कम से कम 15 किलो से ज़्यादा हो, यानी कि 15 किलो से कम के शीप एंड गोट को कभी भी ये इंजेक्शन आपको नहीं लगाना है और डोज जो है वो सेम ही है। तो अगर 15 किलो से ज़्यादा के शीप एंड गोट है तो वहाँ पे भी आप एक एम एल तीस किलो वज़न के लिए इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे रिस्पिरेटरी इशू हो या माइकोप्लाज्मा से मास्टाइटिस हो, वहाँ पे भी आप शीप एंड गोट में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका जो ओवरडोजिंग है कैटल में ऐसा देखा जाता है
150 mg पर केजी बॉडी वेट के हिसाब से अगर दिया।
एनिमल में डेथ हो सकता है, तो आप इसका ओवरडोजिंग बिल्कुल नहीं करेंगे। और इवन कम डोज पे भी पाँच एम जी पर के जी बॉडी वेट के हिसाब से सिंगल शॉट भी अगर आप कैटल में इंट्रावेनस रूट से लगाते हैं तो कैटल इमीडिएटली कोलैप्स कर जाती है। शीप एंड गोट में भी अगर आप इंट्रावेनस लगाएंगे तो इमीडिएटली उस शीप एंड गोट की मृत्यु हो सकती है। तो आपको कभी भी गलती से भी इसे इंट्रावेनस नहीं लगाना है। इंट्रावेनस लगा के बहुत गलत इम्पैक्ट पड़ेगा और एनिमल को सर्वाइव करना मुश्किल हो जाएगा, इसका कोई एंटीडोट भी नहीं है। हायर डोज अगर आपने लगा दिया है तो उसके side effects आएंगे जिसको आप पहचान सकते हैं। साइड इफ़ेक्ट में आप देखेंगे तो इसमें अटैक्सिया होता है, चलने में दिक्कत आती है, लड़खड़ाती है एनिमल, लीनिंग होती है, साथ ही साथ उसका जो हेड जो है वो ड्रॉप करके रखती है, सलाइवेशन होता है। इस तरह के side effects आपको एनिमल में दिख सकते हैं। इसको रिपीट अगर आप करना चाहते हैं तो तीन दिन के बाद करेंगे, यानी कि थ्री डेज तक, सेवेंटी टू आवर्स तक ये Antibiotic बॉडी के अंदर सफिशिएंट अमाउंट में बना रहता है, उससे पहले रिपीट नहीं। तो आपके लिए वेटनरी जो प्रैक्टिस में है उनके लिए एक अच्छा लॉन्ग एक्टिंग Antibiotic आया है। अभी मैं इस पे अपना रिपोर्ट, इसका इफ़ेक्ट का रिपोर्ट आपको नहीं दे पा रहा हूँ क्योंकि मैंने अभी कुछ ही एनिमल में इसका इस्तेमाल किया है। जब मुझे इस पे कॉन्फिडेंस आ जाएगा तो मैं बताऊंगा कि ये कितना इफ़ेक्टिव है। आप लोग अभी इसको यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ये नया Antibiotic है, तो डेफिनेटली जो लिटरेचर्स हैं, साइंटिफिक लिटरेचर्स हैं, वो इंडिकेट करते हैं कि ये कई बीमारियों को इलाज कर सकता है और ये एक अच्छा Antibiotic शायद साबित होगा फील्ड कंडीशन में। इस Antibiotic को ह्यूमन कंजम्पशन के लिए नहीं यूज होता है और इस इंजेक्शन के लगने के 21 डेज बाद ही एनिमल को स्लॉटर करना चाहिए और उसका मीट कंजम्पशन के लिए यूज होना चाहिए। लैक्टेटिंग एनिमल में मस्टाइटिस छोड़कर इसे अवॉइड करना चाहिए, मिल्क यूज में नहीं लाना चाहिए लगाने के बाद। तो मुझे लगता है ये जो इन्फॉर्मेशन है आपको फील्ड कंडीशन में साइंटिफिक वे में इस Antibiotic का इस्तेमाल करने में मदद करेगा। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। मेरे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।